प्रिय विद्यार्थियों, class eleventh commerce subject business economics chapter number five organisation of data means classification समंकों का संगठन अर्थात वर्गीकरण पार्ट वन के लिए डिजिलेशंस ऑफ नवांकुर में आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर स्वागत है। देखिए, पिछले अध्यायों में आपने पढ़ा था समंक के आंकड़े क्या होते हैं, उनको किस प्रकार से एकत्रित किया जाता है, क्यों एकत्रित किया जाता है, इसका कार्य क्या है है ना, विधियाँ क्या होती हैं, ये सब आपने पढ़ा था। तो इस अध्याय में जो है हम उन्हीं समंकों का, उन्हीं आंकड़ों का जो है वर्गीकरण पढ़ने वाले हैं। वर्गीकरण से संबंधित प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। और एक बात आपको ध्यान रखना है कि इस अध्याय में जो है हम समंकों के वर्गीकरण की विधियाँ और उनसे संबंधित सवालों के कुछ शब्दावलियाँ जो रहेंगी उनको हम जानेंगे। और इतना ध्यान रखना आपको कि इस अध्याय में जो भी हम चर्चा कर रहे हैं वह आने वाले अगले अध्यायों के लिए, जैसे सवाल वाले अध्याय, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है, अपकिरण है, इस प्रकार के अध्यायों के लिए यह महत्वपूर्ण अध्ययन रहेगा। ठीक है, तो इसको आप क्रम से पढ़िएगा। सभी वीडियोस में जो है आपको महत्वपूर्ण बातें, महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी, जिससे आप आने वाले अध्यायों को आसानी से समझ सकेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। वर्गीकरण से आशय, अर्थात आप समझ गए हैं कि जो समंक है उनका वर्गीकरण कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है। तो देखिए स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एकत्रित आंकड़े, अव्यवस्थित, संगठन, प्रस्तुतिकरण, व्यवस्थित आदि। कहने का मतलब ये है, अगर हम इसको अपनी भाषा में पढ़ें तो क्या होगा कि जो भी अनुसंधान करता होता है वह किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए क्या करता है, सबसे पहले आंकड़े एकत्रित करता है। आंकड़े एकत्रित करता है तो वे क्या होते हैं, सब अव्यवस्थित होते हैं। और अव्यवस्थित अपरिष्कृत होते हैं कि जिनसे कोई परिणाम प्राप्त करना लगभग संभव नहीं होता सांख्यिकी विधियों से, क्योंकि सांख्यिकी विधियों का जो है अव्यवस्थित आंकड़ों पर कोई प्रयोग किया ही नहीं जा सकता। इसलिए क्या होता है, उन आंकड़ों का हम क्या करते हैं, संगठन अर्थात उन्हें प्रस्तुतिकरण योग्य बनाते हैं। तो उनको जो है व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करने के लिए क्या करते हैं, हम अलग-अलग वर्गों में या उपवर्गों में बांट देते हैं। किस प्रकार बांटते हैं, कई आधारों पर बांट सकते हैं हम उनको, समय के आधार पर बांट सकते हैं, गुणों के आधार पर बांट सकते हैं, मात्राओं के आधार पर बांट सकते हैं। अर्थात किसी एक निश्चित आधार पर जब हम आंकड़ों को बांटते हैं, उनको अलग-अलग गुणों के आधार पर जब हम अलग-अलग व्यवस्थित करते हैं, तो ये क्या कहलाता है, वर्गीकरण कहलाता है। ठीक है, आप समझ गए होंगे कि जो अनुसंधान करता होगा वह जो आंकड़े एकत्रित करेगा, सांख्यिकी की प्रयोग विधियों के प्रयोग के लिए क्या करेगा, वह आंकड़ों को व्यवस्थित रूप से निश्चित आधारों पर अपनी सुविधा अनुसार अलग-अलग बांटेगा। उसको बांटना ही जो है वर्गीकरण कहलाएगा, जिससे उचित परिणाम प्राप्त की जा सकते हैं। ठीक है, अब देखिए वर्गीकरण से संबंधित पैराग्राफ दिया है, किस प्रकार से किसका वर्गीकरण किया जाता है, तो आप इसमें देख सकते हैं। नीचे एक छोटा सा पैराग्राफ है तीन लाइन का, यह भी बहुत अर्थपूर्ण है। इसमें क्या लिखा है देखते हैं। वर्गीकरण में सामग्री को अर्थात आंकड़ों को उनकी समानता अर्थात अथवा एकरूपता के आधार पर वर्गों या उपवर्गों में विभाजित कर दिया जाता है। इस प्रकार समान गुणधर्म वाली इकाइयाँ अर्थात आंकड़ों को एक स्थान पर प्राप्त किया जा सकता है या एक स्थान पर आ जाती हैं। ठीक है, इसी प्रकार की विभाजन को हम वर्गीकरण कह सकते हैं। फिर लिखा है इस प्रकार स्पष्ट है कि संग्रहित सामग्री को अर्थात आंकड़ों को जो है सरल, संक्षिप्त एवं समझने योग्य बनाने के लिए उनका वर्गीकरण और सारणीयन करना आवश्यक होता है, जिससे कि सांख्यिकी विधियों का प्रयोग करके उनसे उचित परिणाम या उचित सूचनाएँ प्राप्त की जा सकें और भविष्य के लिए योजना में उनको लाया जा सके। फिर अगला है वर्गीकरण की विशेषताएँ। वर्गीकरण की विशेषताएँ क्या होती हैं? तो जो वर्गीकरण का अर्थ था, वर्गीकरण का आशय था जिसमें हमने चर्चा की थी, वही उससे संबंधित जो शब्द रहेंगे वो वर्गीकरण की विशेषताओं के रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं। जैसे स्क्रीन पर आप देख रहे हैं बांटना, मतलब क्या बांटना, अलग अलग बांटना ही तो वर्गीकरण होगा वर्गों में, उपवर्गों में। फिर गुण आधार पर या किसी आधार पर। फिर लिखा है वास्तविक काल्पनिक, अर्थात किसी भी आधार पर आप बांट सकते हो। उससे क्या होगा, एकता आ जाएगी आंकड़ों में। फिर क्या होगा, एक वर्ग में किसी प्रकार के आंकड़ों को रखना। कुल मिला के ये है कि ये पांच जो आपको विशेषताएं दिखाई दे रही हैं उनको हम एक सब एक लाइन में या उनको विस्तार से हल कर सकते हैं। जैसे देखिए इसमें लिखा है बांटना, अर्थात कहने का मतलब ये है कि वर्गीकरण के द्वारा जो है हम समंकों को या सामग्री को सजातीय समूहों में बांट सकते हैं आसानी से। और नंबर दो लिखा है समंकों का वर्गीकरण किसी गुण के आधार पर किया जाता है। यह आप जानते हैं कि एक अनुसंधान करता उसकी सुविधा के अनुसार गुणों का, गुणों के आधार पर वर्गीकरण करता है। जैसे आयु है, आय है या प्राप्तांक, किसी भी आधार पर वह वर्गीकरण कर सकता है। नंबर तीन है वास्तविक या काल्पनिक, अर्थात कहने का मतलब यह है कि वर्गीकरण जो है वास्तविक या काल्पनिक आधार पर भी तो किया जा सकता है अनुसंधानकर्ता के द्वारा। फिर क्या होगा कि वर्गीकरण के द्वारा इकाइयों की विविधता में क्या आएगी, एकता आएगी। बहुत सारी विभागियाँ इकाइयाँ होती हैं, बहुत सारे आंकड़े होते हैं, उनमें जब हम वर्गीकरण करते हैं तो क्या होते हैं भाई, एक जैसे हो जाते हैं, उनमें एकता अलग अलग स्पष्ट हो जाती है कि ये किससे संबंधित आंकड़े हैं, ये किससे संबंधित आंकड़े हैं। फिर पांचवी विशेषता है एक वर्ग, अर्थात कहने का मतलब है एक वर्ग या एक समूह में केवल एक ही गुण या विशेषता रखने वाले जो है आंकड़े शामिल किए जाएँगे। ठीक है, ये इसकी पांच विशेषताएं थी वर्गीकरण की। अब वर्गीकरण की विशेषताएं स्क्रीन पर आपको दी गई हैं, प्रिंट के रूप में आप इनको भी तैयार कर सकते हैं या अपने आधार, अपने समझ के आधार पर उनको लिख सकते हैं। फिर है वर्गीकरण के उद्देश्य या महत्व। क्या उद्देश्य है, क्या महत्व है, हम वर्गीकरण क्यों करते हैं आंकड़ों का? तो ये वर्गीकरण के उद्देश्य और महत्व है पांच। सबसे पहला उद्देश्य है सरल प्रस्तुतिकरण। आप जानते हैं तथ्यों की जो है सरल प्रस्तुति बहुत महत्वपूर्ण होती है। तथ्यों को जो है सरल रूप में प्रस्तुत करने पर क्या होता है, वह अर्थपूर्ण होते हैं, उनको आसानी से समझा जा सकता है, आम व्यक्ति उनको समझकर अर्थ प्राप्त कर सकता है, अर्थात वह अपनी समझ के अनुसार, सुविधा अनुसार योजना बना सकता है और दिशा निर्देशों को समझ सकता है। ठीक है, फिर लिखा है समानता का स्पष्टीकरण, अर्थात कहने का मतलब ये है कि वर्गीकरण के द्वारा समान तथ्यों को एक वर्ग में रखा जाता है, जिससे कि उनकी समानता या असमानता को आसानी से स्पष्ट किया जा सकता है, समझा जा सकता है। फिर लिखा है तुलना संभव होना, अर्थात कहने का मतलब ये है कि वर्गीकरण के माध्यम से ही अव्यवस्थित समंकों को तुलनीय बनाना संभव हो पाता है, क्योंकि हम जब एक जैसे आंकड़े प्राप्त होते हैं उनको वर्गीकरण के द्वारा या अलग-अलग विभाजन करके उनको क्या कर सकते हैं, अलग-अलग समय या विभिन्न स्थानों के आधार पर तुलना योग्य बना सकते हैं। फिर है नंबर चार, पारस्परिक संबंध की स्पष्टता, अर्थात कहने का मतलब ये है कि वर्गीकरण से समंकों के पारस्परिक जो संबंध होते हैं उनको स्पष्ट करने में हमें सहायता मिल जाती है। फिर संक्षिप्त रूप प्रदान करना, ये भी सही है कि वर्गीकरण का उद्देश्य क्या है, समंकों को संक्षिप्त और स्पष्ट रूप प्रदान करना जिससे कि वह उपयोगी हो सके। और वर्गीकरण के उद्देश्य या महत्व को स्क्रीन पर भी दिखाया गया है, आप इसको तैयार कर सकते हैं, कॉपी में लिख सकते हैं व्यवस्थित रूप से। धन्यवाद।